Hello and welcome my dear kids. तो हम लोगों का सेकंड असेसमेंट स्टार्ट होने वाला है है ना? किस तारीख से है? फाइव से। तो उसके लिए हम लोग प्रिपरेशन करेंगे और हम लोगों ने सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी कर ली है, पढ़ ली है। अब असेसमेंट के लिए रिवीजन करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन क्या करना होगा आपको? पहला क्वेश्चन होगा fill in the blanks. Okay, मतलब खाली जगह को भरो। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है question fill in the blanks. कुछ जगह खाली दिए जाएंगे, आपको राइट करना है लेसन के अकॉर्डिंग। आपने लेसन पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजिएगा फिर से एक बार। मैम ने पढ़ाया था ना अच्छे से। तो चलिए देखिए क्या लिखा है, I am माया। ये खाली जगह है, इसमें आपको लिखना है माया। माया आपको लिखना है। मैम यहाँ पे डैश लगाकर छोड़ देंगी, ठीक है। यहाँ पे डैश लगा रहेगा और आपको क्या, is my sister. तो आपको याद करना होगा कि माया की सिस्टर कौन थी? माला। तो ये माला है, तो यहाँ पे आपको लिखना होगा माला। आगे बढ़ो, we live in अ, यहाँ पे खाली जगह होगी, आपको राइट करनी है। कहाँ रहते थे वे लोग? माया और माला कहाँ रहती थी? विलेज में। तो ये विलेज आपको लिखना है। नेक्स्ट आगे बढ़ो, our father is a, क्या थे इनके पापा? फार्मर। तो ये फार्मर आपको राइट करना है। मैम यहाँ पे खाली जगह छोड़ देंगे डैश लगाकर, ठीक है। आगे बढ़ो, गौरी गिव्स अस, ये आपको खाली जगह रहेगा और आपको भरना है, फिल करना। ये ब्लैंक्स है तो इसको फिल करना। गौरी उनकी गैया का नाम था, काऊ का नाम था, तो काऊ उनको क्या देती थी? मिल्क। तो आपको यहाँ पे मिल्क लिखना है। नेक्स्ट देखो आगे बढ़ो, we have breakfast in the, किस समय ब्रेकफास्ट लिया जाता है? मॉर्निंग। तो यहाँ पे मॉर्निंग आपको लिखना है। मैम यहाँ पे ब्लैंक्स छोड़ देंगी, आपको राइट करना है। यहाँ देखो आगे बढ़ो, यहाँ पे ही ब्लैंक्स है पहले और आपको आप आगे लिखा रहेगा टेक्स अस टू स्कूल। तो स्कूल से कौन लाता है? मम्मी। तो ये मम्मी यहाँ आपको राइट करना होगा। इस तरह आपका पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए आगे क्या है।
सेकंड क्वेश्चन होगा match the picture with their children. यहाँ चिल्ड्रन के नाम लिखे रहेंगे और आपको बच्चों के नाम के अकॉर्डिंग उनके पास था वो आपको फिल कर देना होगा, लाइन खींचकर मिला देना होगा, मैच करना है, ठीक है। यहाँ पिक्चर्स दिए हुए हैं, यहाँ बच्चों के नाम लिखे हुए हैं। तो आपने लेसन में पढ़ा होगा, याद करिएगा। अगर नहीं याद होगा तो फिर से एक बार लेसन देख लीजिएगा जैसे मैम ने पढ़ाया था। तो ये देखिए सलमा, तो याद करिए सलमा के पास क्या था? सलमा के पास कार था। कार कैसे चलती थी? जूम। तो ये देखिए सलमा की कार यहाँ बनी हुई है, तो सलमा को उसके कार से मिला दीजिए। सेकंड देखिए राजू, राजू के पास क्या था? बॉल। वो बॉल खेलता था ना, तो उसके पास बॉल था। किस कलर का? ब्लैक एंड वाइट। तो इसको यहाँ से ऐसे मिला देंगे, ड्रॉ कर देंगे लाइन। ओके, आगे बढ़ो। सोनू, सोनू क्या करता था? काइट उड़ाता था। आप भी तो सुंदर सुंदर काइट बनाकर भेजे हैं मैम को। इसी तरह सुंदर सी काइट एक सोनू के पास भी थी, तो वो भी उड़ाता था। तो सोनू को काइट से मिला दीजिएगा ऐसे। नेक्स्ट मैरी, मैरी क्या रखी थी? Teddy bear. Teddy bear Mary के पास था, तो इसको टेडी बेयर को मैरी से ड्रॉ करके लाइन मिला दीजिए, मैच कर दीजिए, ठीक है। इस तरह आपको आपका सेकंड क्वेश्चन भी हो गया। तो अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो देखो थ्री क्वेश्चन नंबर पे क्या होगा? पिक्चर्स नेम। क्या होगा? पिक्चर्स नेम। आपको पिक्चर के नेम लिखने होंगे, कुछ पिक्चर्स बने होंगे और आपको उसके नेम राइट करने होंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं कौन कौन से पिक्चर होंगे। पिक्चर होगा एक तो होगा ये देखो फ्लैग। क्या है ये? फ्लैग। तो आपको यहाँ पे इसका नाम राइट करना है, ओके। यहाँ पे आप अपना नाम राइट करोगे, लर्न किए हैं ना आपने, तो उसको यहाँ लिखना flag, F L A G, ये आपको राइट करनी है। ये देखो ये केक है, C A K E cake, ये आपको लिखना है। ये है ट्रेन, तो ये ट्रेन आपको लिखनी है, T R A I N, ये आप लिखोगे, ठीक है। ये देखिए मैप बना हुआ है, इसमें इंडिया का मैप है, तो ये इसको इंडिया लिखना है आपको। चित्र बना रहेगा, फिगर मैम बना कर देंगी, आपको इसके नेम राइट करने होंगे। ये देखिए पाँच नंबर पे क्या है? ऑक्टोपस, ये ऑक्टोपस है, इसे आप ऑक्टोपस लिख देंगे। नेक्स्ट देखो ये है काइट, तो आप यहाँ काइट लिख दोगे। उसके नीचे क्या है? फिश, तो ये आप फिश लिख दोगे। उसके नीचे भी कुछ है, लॉक, तो इसको लॉक लिख देना। उसके नीचे क्या है?
पॉट, ठीक है, पी ओ टी पॉट, इसको भी लिख देना। और कुछ है, एक और है, ये है अम्ब्रेला, you for umbrella, ये भी आपको लर्न करके यहाँ अम्ब्रेला लिखना है। इस तरह आपको चित्रों के नाम लिखने होंगे। तो सब बच्चे अगर नहीं लर्न किए होंगे तो लर्न करेंगे। मैम ने प्रैक्टिस भी कराया था इसका, फिर से प्रैक्टिस करिए और इसका आप नेम लर्न करिए। ओके, तो इसको चलिए और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा आपका? राइट ही she it. अब आपको ही she it लिखना है। ओके, तो कहाँ पे ही लगता है, कहाँ पे शी लगता है और कहाँ पे इट लगता है। मैम ने इसी लेसन के अंदर आपको पढ़ाया था, बताया था। चलिए एक बार और बता देते हैं। बॉयज़ के साथ हमेशा ही लगाएंगे, गर्ल्स के साथ शी लगाएंगे और थिंग के साथ इट लगाएंगे। तो आपको यहाँ देखना है क्या लिखा हुआ है और यहाँ पे थोड़ी सी जगह खाली छोड़ दी जाएगी, वो आपको फिल करना है। मैम ने इसको करके रखा हुआ है। ये पहला क्या है? ये है बॉय। देखिए बॉय लिखा है, बॉय के साथ क्या लगेगा? हमेशा लगेगा ही, एच ई ही, तो ये आपको लगाना है। टीचर, टीचर स्त्रीलिंग ही होता है, इसलिए यहाँ शी लगेगा, यहाँ पे शी लगेगा। ओके, नेक्स्ट ये है क्या? किंग, किंग, किंग में क्या लगेगा? ही, यहाँ पे ही लगेगा। ये देखिए ये है चेयर, चेयर में क्या लगेगा? ये थिंग है, थिंग में क्या लगता है? इट, है ना। ये देखो ये क्या है? क्वीन, क्वीन रानी, रानी गर्ल्स होती है ना, तो इसके लिए शी लगेगा। कैट, ये एनिमल्स है, एनिमल्स और थिंग के लिए इट लगता है, तो यहाँ पे इट लगेगा। गर्ल, गर्ल मतलब लड़की, तो गर्ल के लिए तो शी लगता ही है, पहले ही बताया था आपको, तो यहाँ पे शी लिख दो। और नीचे देखो क्या है? डॉग, तो डॉग के साथ क्या लगता है? क्या है ये? एनिमल, एनिमल और थिंग के साथ इट, तो ये इट आपको लिखना है। इसके नीचे देखो कार, कार क्या है? थिंग है ना, चीज़ है, है ना, गर्ल्स और बॉयज़ में नहीं है तो इसको इट लगा देंगे। और नीचे देखो मीना, ये नाम है, किसी लड़की का नाम है, जैसे आपका नाम होता है। तो जब गर्ल्स का नाम होगा तो आप क्या लगाओगे? शी, तो यहाँ पे देखिए शी लिखा है। तो इसी तरह आपको पहले देखना होगा कि वो गर्ल्स है, बॉयज़ है या थिंग और एनिमल है। तो जहाँ गर्ल्स होंगी वहाँ शी लगा देना, बॉयज़ होंगे ही लगा देना, और थिंग्स और एनिमल्स होंगे तो इट लगा देना। तो इस तरह आपको ही शी को इट को राइट करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या आपको करना होगा, एक क्वेश्चन आपके लिए ये भी होगा, fill in the blanks with is देखिए बड़ा करके देखिए, इज़ एम आर, ठीक है। तो ये भी भरना है आपको, सेंटेंस बना होगा और आपको इसमें इज़ एम और आर है ना। तो आपको बताया था मैम ने, आई के साथ एम, यू के साथ आर और दिस के साथ इज़. ये आपको चैप्टर में पढ़ाया गया है, समझाया गया अच्छे से। तो अगर चैप्टर नहीं पढ़ा होगा तो फिर से पढ़ लेना, वन टू थ्री टाइम, जितनी टाइम जब तक आपको लर्न ना हो जाए आराम से पढ़ेंगे, समझेंगे, फिर इस क्वेश्चन को करेंगे। और कोई बच्चा भी बुक को देख कर नहीं करेगा, ये असेसमेंट है, ठीक है। क्योंकि जब आप स्कूल आओगे तो मैम पूछेंगे भी, तो आपको लर्न भी करते चलना है। तो चलिए देखते हैं। This is our house, this के साथ इज़, तो यहाँ पे ब्लैंक्स होगा और आपको लिखना होगा is, I S is. I यहाँ पे खाली होगा, इसमें फिल करना है एम हैप्पी, मैं खुश हूँ। आगे देखो यू के साथ क्या बताया था, आर, तो you are my teacher, है ना। तो are you के साथ हमेशा आर आएगा, इस ब्लैंक्स को आपको भरना है, ठीक है, इसको फिल कर देना है। वी के साथ आर आता है, चैप्टर अच्छे से पढ़े होगे तो आपको याद हो जाएगा। We are boys, देखो I am a girl, I के साथ हमेशा या एम आता है, यहाँ पे ब्लैंक होगा, आपको फिल करना है। नीचे देखो ही is crying, ही के साथ इज़ आता है, हमेशा इज़ आता है, तो आपको इज़ लगा देना है। ये जगह ब्लैंक्स होगा, आपको फिल करना है। Next I am a boy, ये इसको फिल करना, एम आपको लिखना है, ए एम एम, ठीक है। नेक्स्ट देखो आगे बढ़ो, आगे देखते हैं वी आर प्लेइंग, हम लोग खेल रहे हैं, वी के साथ आर आता है। तो इस तरह आपको इज़, एम और आर को लगाना है और कंप्लीट करना है सेंटेंस को। तो अगर लेसन नहीं याद हो फिर से पढ़िए टू टाइम थ्री टाइम और अच्छे से समझिए, लर्न करिए, फिर क्वेश्चन का आंसर लिखिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, डिफ़िकल्ट वर्ड, कठिन शब्द। हम लोगों ने लेसन में बहुत सारे कठिन शब्द पढ़े हैं, तो मैम ने कुछ कठिन शब्द निकाल निकाल कर आपको लर्न के लिए दिया था, रिवीजन करने के लिए दिया था। इसको रिवीजन करेंगे तो मैम इसी में से फाइव वर्ड्स बोलेंगी, ठीक है। तो इसको पढ़ लेते हैं ताकि आपको लर्न करने में आराम हो जाए, ठीक है। सब बच्चों के पास होगा भी, मैम ने पहले भी पढ़ाया था, फिर से रिवीजन करिए। ये देखिए नंबर वन पे क्या लिखा है, plant, P L A N T, plant. आपको इसी तरह लर्न भी करना है। नंबर टू पे leaf, L E A F, leaf. ये देखिए इंडिया, I N D I A India. ये है rain, R A I N rain. ये है हैंड, ये octopus, D A T date, ये है month, M E N T H month. ये है basket, P A S K E T basket. और ये है queue, Q U E U E queue. ये आपको डिफ़िकल्ट वर्ड, डिक्टेशन वर्ड में, इन डिफ़िकल्ट वर्ड में से फाइव वर्ड मैम आपको बोलेंगी, तो आपको इसको लर्न करके रखना है। जो मैम बोले उसे फटाफट अपने इंग्लिश की कॉपी में राइट डाउन कर देना है और नंबर डाल के, जैसे मैम ने लिखा हुआ है ऐसे आप भी नंबर डालोगे और लिख लोगे। तो हमें लग हाँ तो आप ये समझ लीजिए कि आपको अच्छे से रिवीजन कराया गया है। तो वीडियो को अच्छे से टू थ्री टाइम देखिए और लर्न करिए, ठीक है। Okay, thank you and God bless you.